Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आज के वीडियो में हम opstra का एक टूल जो कि है वॉलेटिलिटी सरफेस वो डिस्कस करने वाले हैं। ये टूल क्या होता है और कैसे वर्क करता है ये हम इस वीडियो में देखेंगे। इस कर्व को डिस्कस करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि वॉलेटिलिटी कर्व क्या होता है। यहाँ पे एक फ़ोटो है, इस टाइप का कुछ वॉलेटिलिटी कर्व होता है जहाँ पे आपको पता होगा कि जो at the money strike prices होती है उनकी जो वॉलेटिलिटी होती है वो सबसे कम होती है as compare to out of the money और इन द मनी. जैसे जैसे यहाँ पे इस एग्जांपल में 250 की at the money strike price है, जैसे जैसे ऑप्शंस की स्ट्राइक प्राइसेस बढ़ती जाएगी, 300 तक पहुँच गई तो उसकी वॉलेटिलिटी भी बढ़ती जाएगी। राइट साइड में out of the money calls आते हैं और इन द मनी पुट्स आते हैं, और लेफ्ट साइड में इन द मनी कॉल्स आते हैं और out of the money puts आते हैं। सो ये है वॉलेटिलिटी कर्व। अब opstra का जो फीचर है, opstra का जो वॉलेटिलिटी सरफेस है वो कुछ इस टाइप का है जहाँ पे ये पूरा थ्री डी में दे रखा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पूरा थ्री डी में गिवन है। जैसे यहाँ पे मैंने निफ्टी का वॉलेटिलिटी सरफेस खोला है। जो लोग वॉलेटिलिटी को यूज़ करते हैं उसके लिए ये वॉलेटिलिटी सर्फ बहुत ज़्यादा अच्छा है। आईवी का बिल्कुल कर्व दे रखा है यहाँ पे, वॉलेटिलिटी स्माइल भी बोलते हैं इसको। जैसे कि अगर हम इसके कंटेंट की बात करें तो यहाँ पे तो वॉलेटिलिटी दे रखी है, इसके नीचे साइड एक्सपायरी दे रखी है और इधर स्ट्राइक प्राइजेस दे रखी है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे। इसको आप कैसे भी रोटेट करेंगे आपको हर जगह पे ये इसके स्ट्राइक प्राइजेस, आईवी और एक्सपायरी दिखेगी। तो ये एक थ्री डी वर्जन है। अब आपको पता होगा जैसे जैसे एक्सपायरी बढ़ती जाती है, जैसे यहाँ पे आप देखेंगे ये जैसे जैसे अभी जैसे इन द, अभी जो करंट एक्सपायरी है वो है फिफ्टींथ जून जुलाई की, तो फिफ्टींथ जुलाई की स्ट्राइक प्राइसेस में वॉलेटिलिटी ज़्यादा होती है। तो यहाँ पे आपको इस कर्व से दिखेगा कि जो फिफ्टींथ जुलाई की एक्सपायरी है उनकी वॉलेटिलिटी ज़्यादा होती है और जैसे जैसे एक्सपायरी बढ़ती जाती है वैसे वैसे वॉलेटिलिटी कम रहती है। एक इसमें होता है higher the expiry lesser the volatility, lesser the vega, मतलब वॉलेटिलिटी वेगा एक ही होते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसे इसकी हेल्प से आप यहाँ पे लाइव देख सकते हैं कि जैसे जैसे हम दूर मूव करेंगे एक्सपायरी में, जैसे यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स अगस्त है तो उसकी वॉलेटिलिटी सबसे कम है एज़ कंपेयर टू जो फिफ्टींथ जुलाई वाली है। तो यहाँ पे इसका एक कर्व नीचे साइड आता है हुआ दिखाया है। और जैसे जैसे मैंने बताया कि एट द मनी से हम इन द मनी और आउट ऑफ द मनी में जाएंगे तो वॉलेटिलिटी बढ़ती जाएगी। यहाँ पे नीचे स्ट्राइक प्राइसेस दे रखी है, जैसे अभी निफ्टी चल रही है फिफ्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड या सेवन फिफ्टी के अप्रॉक्स चल रही है, तो जैसे जैसे ऊपर जाएंगे वैसे वैसे वॉलेटिलिटी बढ़ेगी, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और जैसे जैसे हम नीचे साइड जाएंगे वॉलेटिलिटी बढ़ेगी।
अब आप देख रहे होंगे यहाँ पे जो वॉलेटिलिटी है वो पुट्स मतलब नीचे वाली स्ट्राइक प्राइसेस की ज़्यादा है। जैसे फिफ्टीन थाउजेंड के जो नीचे आ रही है fifteen thousand fifteen thousand fifty और फोर्टीन थाउजेंड नाइन्टी, यहाँ की वॉलेटिलिटी ज़्यादा है as compare to sixteen thousand six hundred. इसका मतलब ये होता है कि मार्केट में हमेशा एक क्रैशोफोबिया होता है कि कभी मार्केट क्रैश हो जाए, तो इसलिए इन जो ऑप्शंस होते हैं ये वाले ऑप्शंस महंगे होते हैं। आपने देखा भी होगा जो पुट ऑप्शन के out of out of the money put put options होते हैं उनके प्रीमियम ज़्यादा होते हैं as compare to out of the money call options. तो ये इसका रीज़न है क्रैशोफोबिया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये एकदम लाइव बताया है कि जो नीचे की स्ट्राइक प्राइसेस होती है उनकी आईवी ज़्यादा होती है, इसी वजह से उनके प्रीमियम्स ज़्यादा होते हैं। और सिमिलरली ये जो ऊपर की स्ट्राइक प्राइसेस होती है इनकी आईवी कम होती है एज़ कंपेयर टू नीचे वाली, तो यहाँ पे इनके प्रीमियम्स कम मिलते हैं हमको कॉल ऑप्शंस में। तो ये इसका एक फीचर है। अगर बिल्कुल यहाँ पे आपको एग्जैक्ट वॉलेटिलिटी को स्टडी करना हो, इसका आईवी कर्व्स को स्टडी करना हो, तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं वॉलेटिलिटी सरफेस। ये ऑप्शंस में जाके वॉलेटिलिटी सरफेस में दिखेगा। opstra के टूल्स के डिस्कशन में मैंने options backtesting simulator algorithm और स्ट्रैटेजी चार्ट ऑलरेडी बता दिया है। आज मैंने बताया है volatility surface, implied volatility surface. So ये एकदम dynamic complex three D live chart है। ये ऑटोमेटिकली रिफ्रेश भी होता है। यहाँ पे इसको आप कैसे जैसा चाहे वैसा मूव करके देख सकते हैं। जैसे कैसे भी आप नीचे साइड से देखना हो, कभी ऊपर साइड से देखना हो, सो यहाँ पे आप एकदम आईवी को स्टडी कर सकते हैं with the help of this feature. यहाँ पे इसका फाइव मिनट का ऑटो रिफ्रेश होता है। अगर आपको हाथों हाथ रिफ्रेश करना हो तो आप डायरेक्टली भी रिफ्रेश कर सकते हैं। तो यहाँ पे जितनी भी वॉलेटिलिटी वो चेंज होकर आ जाएगी। जैसे मुझे कुछ चेक करना है फिफ्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड की वॉलेटिलिटी क्या है, और यहाँ पे स्ट्राइक प्राइसेस भी अलग अलग आ रही है। तो ये जैसे ही आएगी, ये देखो फिफ्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड यहाँ पे है। अब मुझे फिफ्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड की ये फिफ्टींथ जून वाली इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी देखनी है। तो यहाँ पे मुझे पता चल गया है कि eleven point thirty five percent इसकी इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी है फिफ्टींथ जुलाई की एक्सपायरी की। अगर मुझे जस्ट ट्वेंटी सेकेंड की देखनी है तो ये वॉलेटिलिटी इलेवन पॉइंट एटीन है। जैसे आप मैंने आपको बताया था कि जैसे जैसे हम दूर एक्सपायरी पे जाएंगे वॉलेटिलिटी कम होती जाएगी। तो यहाँ पे थर्टी फाइव थी, यहाँ पे पॉइंट एटीन हो गई। अगर हम ट्वेंटी नाइन जुलाई की मंथली एक्सपायरी पे जाएंगे तो वो हो गई इलेवन पॉइंट फिफ्टी सेवन, और जैसे हम ट्वेंटी सिक्स अगस्त पे जाएंगे वो है सिर्फ ट्वेल्व पॉइंट फिफ्टी एट। सो यहाँ पे ये आप देख सकते हैं एट द मनी में, और ये इस साइड भी आप चेक कर सकते हैं लो नीचे साइड में twenty eight point eight, eighteen point seventeen, fifteen point seven. ये जो चीज़ वर्क करती है एक्सपायरी वाली वो आउट ऑफ द मनी और इन द मनी में वर्क करती है। सो आप अपने हिसाब से यहाँ पे स्टडी कर सकते हैं। ये इसकी इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी स्केल है। यहाँ पे यहाँ पे ट्वेंटी एट इसमें रेड बता रहे हैं और टेन मतलब लोवेस्ट वाली। ये रेंज बता रखी है यहाँ पे 28 से लेकर 10 तक की, मतलब अगर 28 है मतलब यहाँ की वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा है, तो यहाँ का वेगा इफेक्ट जो होता है ऑप्शन स्ट्रेटजीज में वो ज़्यादा पड़ेगा। सो ये चीज़ थी इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी सरफेस, जो कि बहुत ही अच्छा टूल है। यहाँ पे एक और चीज़ है जो आपको अगर किसी स्टॉक का देखना हो, जैसे कि कोई सा भी हम स्टॉक ले लेते हैं, ये अडानी इंटरप्राइज ले लेते हैं, तो ये अडानी इंटरप्राइज का आईवी कर्व है। यहाँ पे इसकी वॉलेटिलिटी जो रेंज है वो 62 से 46 है, मतलब बहुत ज़्यादा ही वॉलेटाइल स्टॉक है, अच्छा। और यहाँ पे इसकी स्ट्राइक प्राइस आप देख सकते हैं, स्ट्राइक प्राइस अभी चल रही है सबसे ज़्यादा फोर्टीन, फोर्टीन हंड्रेड के अप्रॉक्स होगी शायद यहाँ से, क्योंकि वॉलेटिलिटी कर्व ऐसा बता रहा है। बिल्कुल आप अपने हिसाब से उसको मूव कर सकते हैं। और नीचे साइड की, नीचे साइड की जो स्ट्राइक प्राइसेस होती है उनकी वॉलेटिलिटी ज़्यादा इसलिए होती है क्योंकि मार्केट में क्रैशोफोबिया रहता है कि कभी मार्केट क्रैश कर जाए तो मार्केट बहुत जल्दी नीचे आता है, तो इनके जो ऑप्शंस रहते हैं, इनके जो प्रीमियम्स रहते हैं वो बहुत ज़्यादा रहते हैं एज़ कंपेयर टू ऊपर वाले साइड के। सो आप कोई से भी स्टॉक का चेक कर सकते हैं। यहाँ पे इसमें आपको थ्री डी डायग्राम मिलेगा, थर्ड डायमेंशनल डायग्राम, जहाँ पे आपको तीन ऑप्शंस मिल रहे हैं, आईवी, एक्सपायरी और स्ट्राइक प्राइस। सिमिलरली आप यहाँ पे बैंक निफ्टी, फिन निफ्टी, जैसा जैसे बैंक निफ्टी निफ्टी आएंगे इनके और कॉम्प्लेक्स होते हैं डायग्राम्स। ये बैंक निफ्टी का आप देख सकते हैं प्रॉपर, इसमें एक एक जगह पे जहाँ जहाँ पे फोल्ड है वहाँ का भी इसने दिखाया है। यहाँ पे आप अच्छे से मूव करके जूम करके देख सकते हैं। सो ये फीचर था इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी सरफेस opstra का। Thank you for watching this video.